दोस्तों, हमारे जितने भी इंडोर वाले पौधे होते हैं, उनमें से एक बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है, वो है Philodendron की। और ये जो Philodendron के पौधे हैं, इनकी बहुत सारी वैरायटी आपको नर्सरी में दिख जाएगी। बहुत सारी वैरायटियाँ होते हैं Philodendron की। यहाँ पर आप जितने भी पौधे देख रहे हो, ये सारे Philodendron की ही वैरायटियाँ है। मुझे ये पौधा बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर नर्सरी में मुझे इस पौधे की अलग वैरायटी दिख जाती है तो मैं ज़रूर ख़रीद लेती हूँ, क्योंकि दोस्तों इस पौधे की एक अच्छी बात यह है कि अगर एक पौधे को आप ख़रीद कर ले आते हो तो दो से तीन साल में ही एक पौधे से आप बहुत सारे पौधे भी तैयार कर सकते हो। और इन पौधों के अलावा दोस्तों ये देखिए, ये है Philodendron ब्राज़ील और ये है ब्रोकन हार्ट Philodendron. तो बहुत सारी वैरायटियाँ इस तरह से होते हैं Philodendron की। और ये जो पौधे हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा care की ज़रूरत नहीं होते हैं, इजी टू ग्रो प्लांट है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में इस पौधे के बारे में ही जितना हो सके डिटेल्स में आपको बताने की कोशिश करती हूँ। पहले मैं बात कर लेती हूँ कि इसकी सॉइल मिक्सचर आपको किस तरह से तैयार करने हैं। तो जब भी आप इसकी मिट्टी को तैयार करो तो एक वेल ड्रेन मिट्टी को तैयार करो। वेल ड्रेन मिट्टी का मतलब है कि पानी डालते ही पानी जो है धीरे धीरे से ड्रेन आउट हो जाए, बिल्कुल भी पानी रुकने ना पाए पॉट के अंदर। अगर पानी पॉट के अंदर रुक जाती है तब पौधे के अंदर प्रॉब्लम दिखाई देते हैं, इनके जो रूट्स है वो गलने शुरू हो जाते हैं, फिर फंगस के प्रॉब्लम भी दिखाई देते हैं। तो इसीलिए एक अच्छी मिट्टी तैयार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मिट्टी के लिए यहाँ पर आप एक भाग गार्डन सॉइल ले सकते हो, एक भाग आपको सैंड ले लेने हैं, उसके साथ आप वर्मी कॉम्पोस्ट या फिर गोबर खाद या फिर किचन कॉम्पोस्ट मिला सकते हो। थोड़ी सी नीम की खली मिला देने हैं और उसके साथ आप थोड़ी सी फंगिसाइड को मिला दो, तो उससे ही एक अच्छी मिट्टी बनके तैयार हो जाती है। उस पर आप पौधे को आराम से लगा सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पर मैंने मिट्टी की बात कर ली। तो अभी मैं बात कर लेती हूँ, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है कि पौधे को कहाँ रखने हैं। अगर आप इस पौधे को इंडोर रखते हो तो इंडोर भी ये बहुत अच्छे से चल जाते हैं, लेकिन ब्राइट लाइट एरिया पर रखने हैं। किसी भी खिड़की के पास या फिर आप आपके दरवाजे के पास रख सकते हो, जहाँ पर बहुत अच्छी लाइट भी आती हो या और हवा भी अच्छी तरह से आती जाती हो, वहाँ पर आप इस पौधे को रख सकते हो। तो पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी, तो पौधे उस जगह पर बहुत दिन तक चल जाएगी। लेकिन आपने लो लाइट वाले जगह पर रख दिए तो जल्दी से पौधे को वहाँ से हटा देने हैं। आप सिर्फ तीन से चार दिन के लिए रख सकते हो, उसके बाद पौधे को हटाकर एक ब्राइट लाइट एरिया पर रखने हैं। सबसे अच्छी जगह वो है जहाँ पर अगर इस पौधे को मॉर्निंग की जो धूप है, एक दो घंटे की धूप अगर इस पौधे को मिल जाए तो सबसे ज़्यादा अच्छी बात होती है इस पौधे की ग्रोथ के लिए। वैसे दोस्तों घर के अंदर भी ये बहुत आराम से चल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी मैं बात कर लेती हूँ पानी किस तरह से देने हैं। तो पानी जब भी मिट्टी सूख जाए, ऊपर लेयर की मिट्टी सूख जाए, उसके बाद आप पानी दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करने हैं। अगर मिट्टी गीली है फिर भी आपने पानी दे दिया तो उससे जो है ओवर वाटरिंग हो जाते हैं। तो इसीलिए पानी देने से पहले मिट्टी को चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं।
अगर मिट्टी सूख जाती है उसके बाद आप पानी दे दो तो पौधे पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आते हैं। और चलिए अभी मैं बात कर लेती हूँ फर्टिलाइज़र के बारे में। तो इस पौधे को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। साल में जिस तरह से हम दो बार खाद देते हैं, एक तो एक दे देते हैं फरवरी, मार्च में और एक देते हैं सितंबर में तो उस टाइम आप पौधे पर अच्छी तरह से खाद दे सकते हो। और बीच में आप चाहो तो मुट्ठी पर वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर खाद थोड़ी सी दे सकते हो। और इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए दोस्तों अगर आप एप्सम सॉल्ट जो मैग्नीशियम सल्फेट है, ये अगर थोड़ी सी आप दे देते हो तो इसकी ग्रोथ अच्छी हो जाते हैं। और जो मैं भी देती हूँ, और सीवीड सीवीड एक बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र है तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। महीने में एक बार आप थोड़ी सी सीवीड का इस्तेमाल कर सकते हो। बस इतना सा ही फर्टिलाइज़र काफ़ी है, बहुत ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। बस एक काम आपको करने हैं दोस्तों, वो है हफ़्ते दस दिन में एक बार आप इन पौधों की जो पत्तियाँ है उसको आप साफ़ करिए। अगर आप स्प्रे की मदद से साफ़ करना चाहते हो, पानी से साफ़ करना चाहते हो, वो भी आप कर सकते हो, या फिर किसी भी गीली कपड़े से भी आप इसके जो बड़े बड़े पत्ते हैं उनको आप साफ़ कर सकते हो। उससे पौधे की जो शाइन है वो अच्छे रहते हैं, पौधे की ग्रोथ में भी मदद करते हैं। तो हफ़्ते दस दिन में एक बार ज़रूर इन पौधे पर आप पानी की स्प्रे करिएगा। स्प्रे से बहुत ही ज़्यादा पौधे की जो ग्रोथ है वो अच्छी निकल के आती है और आप पत्तों की शाइन देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, अभी मैं बात कर लेती हूँ कि प्रोपोगेशन किस तरह से आप कर सकते हो। तो Philodendron की जितनी भी वैरायटी है उन सारी वैरायटी के प्रोपोगेशन आप कर सकते हो। एक पौधे से बहुत सारे पौधे बना सकते हो, क्योंकि दोस्तों ये जो पौधे होते हैं इनकी हर एक वैरायटी पर आपको इस तरह से रूट्स दिखाई देगी। इनकी जो एरियल रूट है वो बाहर से ही दिखाई देते हैं, जिस तरह से मनी प्लांट की रूट्स होते हैं वैसे ही इनकी भी रूट्स होते हैं। तो इसीलिए इनकी कटिंग हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली लग जाते हैं, क्योंकि रूट्स पहले से ही बने हुए होते हैं। बस आपको कटिंग लेने हैं और लगा देने हैं। और कटिंग को आप पानी पर भी ग्रो कर सकते हो या फिर मिट्टी पर भी लगा सकते हो, लेकिन पानी पर अगर आप ग्रो करते हो तो इनकी जो पत्तियों के साइज़ है वो छोटे रहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो पानी पर कब से इस पौधे को मैं लगा के रख दिए हैं, तो इसकी पत्तों की साइज़ आप देख सकते हो कितने छोटे छोटे हैं। तो इसीलिए मिट्टी पर अगर आप लगाते हो तो इसकी ग्रोथ आपको अच्छी नज़र आएगी। तो चलिए दो कटिंग में लगा कर अभी दिखाती हूँ कि किस तरह से आपको कटिंग लेने हैं और लगाने हैं। तो पहले इस पौधे से मैं एक कटिंग ले लेती हूँ। तो कटिंग लेने से पहले यहाँ पर आपको देखने हैं, जब भी कटिंग ले तो रूट्स के साथ कटिंग आप ले ले। यहाँ पर देखिए छोटी सी कटिंग मैंने ले लिए हैं और यहाँ पर एक रूट्स आए हैं इसके साथ। ये देखिए, ये देखिए छोटा सा एक रूट्स के साथ मैंने निकाल लिए हैं एक कटिंग को। और इस पौधे से भी मैं एक कटिंग ले रही हूँ और ले लिए हैं। इस पर देखिए बहुत सारे रूट्स है, तो ये देखिए बहुत सारे रूट्स है। तो नीचे की कुछ पत्तियों को हटाने हैं और अभी दोनों कटिंग को मैं लगा देने वाली हूँ। और ये जो सॉइल है दोस्तों, सैंडी सॉइल आपको ले लेने हैं, उसके अंदर बस कटिंग को लगा देने हैं इस तरह से। और अभी इस पौधे से भी एक कटिंग मैं ले लेती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सिंपल तरीके से दोस्तों इसकी कटिंग लग जाती है और अभी जो सीज़न है, बारिशों का सीज़न है तो अभी अगर आप कटिंग को लगाते हो तो इजीली लग जाएगी। उसके बाद पानी दे देने हैं और एक शेडी एरिया पर रख देने हैं। जब इसकी नए पत्ते निकल के आ जाए, उसके बाद ही आप इनको दोबारा से रिपोर्ट कर सकते हो। तो दोस्तों, इसी तरह से आप प्रोपोगेशन बहुत सिंपल तरीके से कर सकते हो। और इस पौधे पर आज तक मैंने कोई भी इंसेक्ट को लगते हुए नहीं देखे हैं। बस आप एक काम कर सकते हो, महीने में एक बार थोड़ी सी फंगिसाइड आप दे देना इस पौधे पर तो ही काफ़ी है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही शेयर करना था। अगर Philodendron के बारे में और भी कुछ जानने हो तो कमेंट करिएगा, मैं रिप्लाई ज़रूर दे दूँगी। मिलते हैं दोस्तों और एक वीडियो पर और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।